स्टूडेंट्स, आज हम आर के नारायण की famous short story Dasi the bridegroom को स्टडी करेंगे। First of all we will discuss about only Dasi. Who is Dasi and what is role in this story. ठीक है, तो जो दासी है ये आपकी Short Story R के नारायण ने लिखी। आर के नारायण एक famous refined short story writer हम उनको बोल सकते हैं, क्योंकि वो जो रियलिटी होती है लाइफ की, उनको जितने भी चारों तरफ जितने भी लोग होते हैं उनकी लाइफ में क्या प्रॉब्लम्स हैं, किस तरह से वो अपनी लाइफ की जो प्रॉब्लम्स हैं उनके साथ में डील कर रहे हैं, इन सभी जो रियलिटी है, लाइफ की रियलिटी है, वो उनकी Short Story, उनके नॉवेल, चाहे आप the guide को देख लो, the sweet vendor को देख लो, सारे नॉवेल्स में वो जो रियलिटी है, जो एक इमेजरी फिक्शन क्रिएशन किया उन्होंने एक प्लेस साउथ इंडिया में, कि उन्होंने एक अपने जितने भी नॉवेल्स हैं, Short Story है, उनको मैं एक, एक इमेज, एक फिक्शनल प्लेस मालगुडी डेज, जिसको हम पहले री-, पहले फर्स्ट इसका जो हमने लेसन डिस्कस किया था उसमें इसको रीड आउट कर चुके हैं कि किस तरह से उन्होंने मालगुडी डेज को फ्रेम किया था। मालगुडी डेज एक्चुअली में मालगुडी जो जगह है उनकी खुद की एक इमेजरी, एक कल्पना किया हुआ एक जगह है। उसमें उन्होंने सब तरह के लोग जो उनके नॉर्मल लाइफ में जिस तरह के लोगों से मिलते हैं वो सभी चीज़, वो सभी लोग, वो सभी जैसे बस स्टैंड हुए, रेलवे स्टेशन और यहाँ तक कि तरह तरह की दुकानें जैसे स्वीट वेंडर की दुकानें हुई, ये सारे जितने भी चीज़ हमारे जितने भी वेंडर्स वगैरह जो नॉर्मल लाइफ में नॉर्मल बाज़ार में लगाते हैं, इस तरह से सारी क्रिएशन उनके जो फिक्शनल प्लेस मालगुडी डेज है उसमें दिखाई देती हैं। तो उनकी यह स्टोरी भी मालगुडी डेज पर ही बेस्ड है और एक रियलिटी को बताती है कि एक्चुअली में यदि कोई व्यक्ति एबनॉर्मल है ऑर्डिनरी पीपल से, तो किस तरह की प्रॉब्लम्स उसकी लाइफ में आती हैं और कैसे वो अपने आप को उन लोगों के भीड़ से आउट मान लेता है और कैसे वो लोग उसकी जो लाइफ है उसमें टर्निंग पॉइंट कर लेते हैं। तो ये जो स्टोरी है उसमें जो एक मेंटलिटी को बता रहा है, जो रिटार्डेड मैन है जो उसकी मेंटलिटी को बता रहा है कि इसकी किस तरह से उसकी लाइफ नॉर्मल लोगों के साथ में है और कैसे वो उनसे डील करता है। ये story an astrologer's day and other stories से ली गई है। अब हम इस स्टोरी को डिस्कस करते हैं। इस स्टोरी का सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है आपका दासी। ठीक है, यहाँ सिर्फ हम ओनली इसे दासी ही डिस्कस करेंगे। बाद जो हमारी स्टोरीज होती है उनका एक सिंगल प्लॉट होता है, सिंगल प्लॉट होता है और उस सारी स्टोरीज उस सिंगल प्लॉट पे ही फ्रेम होती हैं, बनती हैं और उसी के इर्द गिर्द घूमती रहती हैं। और जो स्टोरी होती है उनका जो बड़ा पार्ट होता है वो आपके नॉवल होते हैं। स्टोरीज़ में कुछ मीनिंग देती हैं, कुछ एक मतलब कि अपना कुछ हिडन मीनिंग देती है जिससे लोग उसको समझे और उसमें क्या वो कहना चाहता है poet as a story writer उसको समझने की कोशिश करते हैं। तो जो आपका जो दासी है एज ए ह्यूमन बीइंग बहुत अच्छा पर्सन है, लेकिन इसकी जो फिजिकल अपीयरेंस है, जो फिजिकल इसका जो लुक है वो अच्छा नहीं है। कैसे इसकी आँखें बाहर हैं, इसकी गर्दन मोटी है और इसकी जो जो बैक है उसमें बहुत सारा मांस आ चुका है। इसके अलावा इसका जो हेड है वो छोटा है। तो इस तरह इसका जो उसका फिजिकल अपीयरेंस है इसका वो सही नहीं है, मतलब नॉर्मल लोगों जैसा इसका फिजिकल अपीयरेंस नहीं है। और इनके अलावा ये बच्चों की तरह तुतला कर बोलता है, मतलब कि इसकी साउंड भी क्लियर नहीं है। तो इन सभी चीज़ों के साथ में लोगों के लिए अपनी फिजिकल अपीयरेंस, अपनी अपनी फिजिकल मतलब एक तरह से अपनी जैसे तुतला कर बोलना, अपनी कुछ ये इनकी वजह से क्या हो वो ऑर्डिनरी लोगों के साथ में मिल नहीं करते, बल्कि ऑर्डिनरी लोग उसको एक मजाक, यहाँ तक कि छोटे बच्चे भी उससे मजाक करते हैं और उसे एक एक तरह से मतलब हँसी का केंद्र मानते हैं, उसमें तरह तरह के जोक्स क्रैक करते हैं। और ये भी बात है कि जो आपका ये दासी है वो उन सभी जोक्स को सुनता भी है, बट जहाँ उसे बोलने की ज़रूरत होती है तो भी बोलता है और बस अपने काम से ज़्यादा मतलब रखता है। तो इस तरह से, लेकिन एज ए ह्यूमन बीइंग हमारी ये जिम्मेदारी वजह से आप सभी स्टूडेंट्स हैं, मैंने इस बात को क्लास में भी डिस्कस किया था कि किसी में अगर किसी तरह की फिज़िकल जो अपीयरेंस में कोई कमी है तो हमें इन चीज़ों के आधार पर उसका मजाक नहीं उड़ाना चाहिए, बल्कि उसके साथ में उसको सपोर्ट खड़ा करके उसके साथ में हमें एज ए उसके पार्टनर बन के हमें उसकी मदद करनी चाहिए और जो जैसा है उसको एक्सेप्ट करना चाहिए। ठीक है, तो इस तरह से जो दासी है वो आपकी इसकी फिजिकल मैंने अपीयरेंस की बात कर ली, इसकी मतलब इनर सोल की बात कर ली। अब बात करते हैं जिन लोगों के साथ में वो रहता था, जो इस जिस जो भी लैंडलॉर्ड था जिसके घर में वो रहता था, तो वहाँ पर वो कुछ काम करता था। इन द सेम वे वो उनके लिए लकड़ी काट के लाता था और उनके जो कुएँ से पानी खींचता था और गार्डन में गड्ढे खोदने, उनमें पेड़ वगैरह की देखभाल वो करता था। इसके बदले में उसे एक प्रोटेक्शन मिलती थी, रहने के लिए घर था थोड़ा सा, और इसके अलावा उसे खाना मिलता था और वो इन सभी चीज़ों के साथ में सेटिस्फाइड था। लेकिन होता क्या है, ये जो मन मंतापम ग्रुप है, ये जो बुजुर्ग लोगों का ग्रुप था। इस बुजुर्ग इस मंतापम, यहाँ तक हमने दासी का डिस्कशन कर लिया कि किस तरह से दासी था, कौन था, क्या था। अब बात करते हैं जो मंतापम ग्रुप है। ये मंतप ग्रुप ऐसे लोगों का ग्रुप था जो बूढ़े लोग होते थे और जो अपने दिन के सारे कामों को कंप्लीट करके फ्री थे, उनके बाद में अब उसके बाद में कोई काम नहीं होता था। तो ये क्या करते, इलॉजिकल और बेकार बातें करके अपना टाइम स्पेंड करते थे। और जब इनको दासी दिख जाता या इन, क्योंकि सारे बच्चे या जिस स्ट्रीट में वो रहता था उसका सबका एक जोक क्रैक करने का अड्डा यही थी दासी। इसकी चाहे इसकी बोली को लेके या इसके फिजिकल अपीयरेंस को लेके या इससे किसी तरह का भद्दा मजाक करके वो लोग अपने खुश होते थे। तो ये जो मंतपम ग्रुप है, ये जो, जो दासी है उसके ऊपर अलग-अलग तरह के जोक क्रैक करता था। अब उसमें से एक जोक था कि तुम्हारी शादी कब होगी, तुम्हारी दुल्हन कब आएगी। तो लेकिन जो दासी रहता है वो उस चीज़ को नहीं समझ पाता और वो अपनी वाइफ, अपनी एक बेटर लाइफ, इन सभी चीज़ों के बारे में सोचने लग जाता है। और वो जो रियल में जो काम करते हैं उनसे उसका थोड़ा बहुत ध्यान भटकता है और वो अपने खुद के जो पुलाव, ख्याली पुलावों में खोया रहता है। ले ऐसा ऐसा है, अगर वो जो मंतापम के लोग एक लिमिट वे में उसको एक मजाक करते तो शायद उसके लिए ठीक रहता था। लेकिन हम देखते हैं यदि हम किसी पर्सन के साथ में आउट ऑफ वे जाकर मजाक करते हैं, बहुत ज़्यादा मजाक करते हैं, तो कई बार वो मजाक हम दूसरे पर्सन के लिए बहुत ख़तरनाक सिद्ध हो सकता है। तो इस स्टोरी में एक मेंटलिटी को बताया है कि एक इंसान से अगर कोई इंसान कितना अगर मजाक करे तो हो सकता है उसकी जो लाइफ है एक, एक, एक ट्रबल में चले जाए, एक परेशानी उसके लिए क्रिएट हो जाए। तो यहाँ पर जो ये आपका दासी है थोड़ा मेंटली डिस्टर्ब है, रिटार्डेड है। क्यों है? क्योंकि उसके जो अपीयरेंस है, उसकी जो शायद हो सकता है उसका डेवलपिंग कम हुआ हो या वो चीज़ों को इतना अल-, अलग तरीके से नहीं समझ पाता है। तो फिर ये जब, ये जब उसके दिमाग में क्वेश्चन उठता था कि शादी वाला क्वेश्चन उठता तो वो शादी के बारे में कंटिन्यूटी सोचता रहता है। फिर क्या होता है, उस गली में एक बामिनी बाई, एक न्यू कैरेक्टर की एंट्री होती है। बामिनी बाई क्या है, एक एक्टर होती है जिसकी फिजिक अच्छी होती है, लवली फिजिक होती है, फेयर कलर होता है एंड, uh, ब्यूटीफुल हेयर्स होते हैं। तो इस तरह से वो सुंदर होती है। जब इन मंतापम के जो लोग हैं, मंतापम, इन लोगों को, उस ग्रुप को इस बामनी की बाई के बारे में पता चलता है और बामनी बाई वहाँ पर एक घर जो काफ़ी टाइम से बंद पड़ा हुआ था उस घर में रहने लग जाती है। वो अपनी माँ के साथ आई हुई होती है और यहाँ पर मालगुडी डेज में एक फेमस म्यूजिशियन से वो म्यूजिक सीखने यहाँ पर आई हुई होती है। जब इस ग्रुप को बामनी बाई के बारे में पता चलता है तो ये दासी को चढ़ाने लग जाते हैं कि दासी तुम्हारी वाइफ आ गई है। तो ये उनसे पूछता है कि किस जगह पर मेरी वाइफ आई है।
तो फिर ये कंटिन्यूटी ट्रंक रोड एक जगह है, वहाँ पर खड़ा होकर उसको देखने की कोशिश करता है, लेकिन वो बार बार उसको देखने की कोशिश करता है। एक दिन जब वो आती रहती है तो वो उसके बगल में से उसको बिना देखे निकल जाती है, क्योंकि यहाँ पर बाई बामनी बाई को किसी भी तरह का आभास नहीं होता है कि दासी के साथ में इस तरह का मजाक किया है और दासी उसे उसकी वाइफ मान चुका है और इस तरह से वो मेंटली डिस्टर्ब पर्सन भी है। तो दासी जब वो उसको तरफ नहीं देखते तो दासी फिर उसके पीछे पीछे उसके घर चला जाता है। ठीक है, बामनी बाई अपने जो भी जो भी वर्क है वो करने लग जाती है। तो उसकी माँ हॉल में आती है तो वो दासी को खड़ा हुआ देखती है, तो वो बोलती है कि तुम कौन हो। तो वो अपनी बेटी से पूछते है कि क्या तुम इसको जानते हो या तुम इसको लेके आई हो। तो वो मना कर देती कि मैं लेके नहीं हूँ। लेकिन दास जब उससे दासी से पूछा जाता है कि तुम कौन हो और तुम क्या हो, तो वो सिर्फ इतना बोलता है कि you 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 are my wife, कि तुम मेरी पत्नी हो। बस वो इस बात को फिर से पूछते कि तुम कौन हो, लेकिन दासी फिर भी उसी बात को रिपीट करता है और वो बामनी बाई उसके थप्पड़ दे देती है। इसका रिजल्ट ये होता है कि बामनी बाई पुलिस को कॉल कर देती है और पुलिस उसे पकड़कर ले जाती है। वहाँ उसकी खूब पिटाई हो जाती है और वो जो थप्पड़ उसके गाल पे जो पड़ता है वो उसकी जो रियलिटी थी उस उसको मतलब वो जेल में भी वही थप्पड़ याद आता रहता है। उसके बाद उसकी लाइफ काफ़ी मिजरेबल हो जाती है। वो वहाँ से जो मंथापम जो ग्रुप है यही उसको छुड़ा कर ले आता है। ठीक है, उसकी बेल वगैरह जो भी है वो करवा देता है। जब वो अपने घर आता है तो उसको इंसान को एक नौकर की तरह ही ट्रीट किया जाता था। तो क्या कोई नौकर किसी फैमिली का हिस्सा नहीं बन जाता जब उनकी सेवा करता है? तो इस तरह से ही ये बात हुई थी दासी के साथ में कि दासी उनकी फैमिली का एक पार्ट था, उनके सारे काम करता था, लेकिन फिर भी वो उसे एक एज ए फैमिली का पार्ट नहीं मानते थे। अगर जो मंतापम ग्रुप है वो भी एक एक लिमिटेड वे में उसके साथ में मजाक करता तो शायद उससे आज इतनी ट्रबल का सामना नहीं करता। इसके बाद जब दासी घर आ जाता है तो घर आने के बाद में वो खाना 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 खाने के लिए उसको बुलाया जाता है और वो खाना खाने से मना कर देता है। एक्चुअली बच्चों की तरह वो बिहेवियर करने लग जाता है, एक मैच्योर पर्सन की वजह से बिहेवियर कर लेता है। क्योंकि इस स्टोरीज़ में हमें कहीं भी दासी की जो एज है नहीं पता चलती। इसमें जो आपके राइटर हैं यो इस बोलते हैं कि दासी की जो उम्र है वो कम से कम बीस या चालीस के बीच होगी। जब कभी, क्योंकि दासी थोड़ी, दासी को जब भी इससे पूछा जाए कि तुम्हारी उम्र कितनी है तो दासी कभी पच्चीस कभी तीस बताता था, मतलब उसकी कोई फिक्स जो डेट है वो नहीं बता पाता। इसका रीज़न आप खुद जानते हैं कि ऐसा क्यों नहीं बता सकता। ठीक है, जब उसका नेचर चेंज होता चला गया कंट्रोलिटी कंट्रोल में, तो वो क्या होता है कि जब उसको खाने के लिए बुलाया जाता तो वो मना कर देता और जो भी वो काम करता था वो भी अब नहीं कर पा रहा होता है। इसके बाद में होता क्या है, जब दासी फिर से काम करने के लिए घर से बाहर निकलता है तो छोटे बच्चे जो एलिमेंट्री स्कूल्स में जाते हैं वो बच्चे उसको चिढ़ाने लगे, Dasi The Bridegroom. अब मैं ब्राइड ग्रूम वर्ड यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं, अरे Dasi The Bridegroom ये तो वो दूल्हा है जिसकी वाइफ ने कल, जिसकी दुल्हन ने कल इसको चांटा मारा था। तो ये वर्ड दासी को बहुत बहुत ज़्यादा हर्ट को आ, मतलब एक तरह से बहुत दुख पहुंचाते हैं। तो उससे क्या होता है, दासी अपना कंट्रोल खो देता है और वो उन बच्चों को पीटने लग जाता है। वो पीटते पीटते बच्चों को स्कूल पहुंच जाता है, वहाँ पर टेबल कुर्सियों को तोड़ने लग जाता है। एट लास्ट में वो कुछ स्टूडेंट्स को, कुछ टीचर्स को भी ए, ए, इस मतलब अपने इस बिहेवियर से परेशान कर देता है, चोट दे देता है। उसके बाद फिर से पुलिस इंस्पेक्टर आके उसे ले जाते हैं और उसको मेंटल एसाइलम में भर्ती कर देते हैं। तो इस तरह से एक नॉर्मल, एक सिंपल लिविंग पर्सन जो कुछ एबनॉर्मल उसमें ह्यूमन मतलब फिजिकल अपीयरेंस थी, इनकी वजह से वो ऑर्डिनरी जो मैन होते हैं उनके साथ में तालमेल नहीं बनाता। और ये हमारी सोसाइटी का सबसे हार्ड ट्रुथ है कि यदि कोई पर्सन इस तरह से फिजिकल इम्बैलेंस है उसमें, तो उस बैलेंस को हम अपने मोटिवेट के द्वारा भर सकते हैं, हम उसकी लाइफ में बैलेंस ले सकते हैं। जो देखो तो उसके बाद में जब उसको मेंटल एसाइलम में भर्ती कर जाता है तो डॉक्टर भी उसके नेचर से प्रभावित होता है, लेकिन जो दासी है उसकी लाइफ काफ़ी मिजर मतलब अजीब हो जाती है। वो कंटिन्यूटी रास्ते पे निहारता रहता है कि कब मेरी वाइफ आएगी, कब मेरी वाइफ आएगी। तो एक पोइट, एक स्टोरी राइटर ने यहाँ पर एक होप जो दासी के मन में क्रिएट की थी, उससे ये स्टोरी काफ़ी अच्छी भी लग जाती है। और इसका जो ट्रस्ट है, जो ट्विस्ट है इस स्टोरी का, वो काफ़ी हद तक बहुत अच्छा है। स्टोरी सिंपल है लेकिन एक ये एक यूनिक हिडन मीनिंग देती है। एक रियल जो मेंटेलिटी है उसको काफ़ी हद तक ये डिनोट करती है कि किस तरह से उन लोगों को प्रॉब्लम्स का फेस करना पड़ता है और किसी का मजाक कितना उसकी लाइफ में ट्रबल क्रिएट कर सकता है। तो इस तरह से इस स्टोरी में जो किस तरह से ये दासी, मंतापम, बामनी बाई और ट्रंक रोड का सीक्वेंस चलता है, ये स्टोरी एक ट्रेजिक कॉमिक स्टोरी हम इसको कह सकते हैं। इसका रीज़न ये कि स्टार्टिंग में जो कुछ कुछ वर्ड्स यूज़ होते हैं तो वो वर्ड जैसे बच्चों के द्वारा कुछ लाइंस का ये होना या मंतापम ग्रुप के द्वारा कुछ लाइंस यूज़ होना, वो लाइंस हमें कॉमिक लगती हैं। लेकिन जब हम इस स्टोरी का एंड की तरफ जाते हैं कि कोई भी स्टोरी होगी उसके तीन पार्ट होते हैं। बिगिनिंग, ठीक है, बिगिनिंग में जस्ट इंट्रोडक्शन का मैंने डिस्कशन किया था। मिडिल पार्ट में कोई भी जो रियल अगर जो घटना घटित होनी है उसको सिर्फ उसका एक तरह से फ्रेम किया जाता है। एंड थर्ड में उसका रिजल्ट निकलता है, क्लाइमेक्स निकलता है कि वो उस उस जो इवेंट जो भी लोगों ने वो किया था उसका क्या रिजल्ट निकला था। और किसी भी स्टोरी का लास्ट में कंक्लूजन ही उस स्टोरी का हिडन मीनिंग देता है। तो ये स्टोरी काफ़ी हार्ट टचिंग स्टोरी लगती है अगर हम इसको रियली में एंड एज ए बुकिश नहीं पढ़ के बल्कि इस स्टोरी से और इस जो कैरेक्टर है दासी उससे खुद को कनेक्ट करें तो ये स्टोरी काफ़ी हद तक बहुत अच्छी लगती है। Thank you very much.